नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत के पड़ोसी देश मालदीव मालदीव से एक बहुत ही बुरी न्यूज़ आ रही है भारत के लिए, जो भारत के लॉन्ग टर्म रिलेशन के लिए तो बिल्कुल ही भी अच्छा नहीं है। और फिलहाल अभी तो जो भी चल रहा है वो कहीं से भी कुछ भी अच्छा होता हुआ नहीं दिख रहा है। बहुत ही ज़्यादा बुरी खबर कह सकते हैं इसे। दरअसल दोस्तों, बात यह है कि भारत का जो पड़ोसी देश है चाइना, भारत का दुश्मन है और भारत के दुश्मन चाइना ने मालदीव से हाथ मिला लिया है। अब क्या किया है वो आप आइए खबर को विस्तार से समझते हैं। दरअसल दोस्तों, बात यह है कि चाइना और मालदीव ने एक सिक्योरिटी पैक्ट साइन किया है, मिलिट्री पैक्ट। उसमें ये चाइना ने बोला है कि चाइना को फ्री एक्सेस होगा मालदीव की सॉइल का, मालदीव की ज़मीन का चाइना को एक्सेस होगा और वो अपना वहाँ पे मिलिट्री बेस बनाएगा। इसके बाद वो सारी फ्री असिस्टेंस प्रोवाइड करेगा मालदीव को, मतलब जो भी मिलिट्री से रिलेटेड चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें उसको फ्री ऑफ कॉस्ट देगा, उसका कुछ भी चार्ज नहीं करेगा। ये हुई एक खबर। ये भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा चिंता वाली बात है, इसलिए क्योंकि चाइना हमारा एक बहुत बड़ा देश है और उसकी मिलिट्री भी बहुत हैवी है, बहुत ही ज़्यादा है उसका नंबर, और वो भारत को घेरने पे लगा हुआ है। अब ये समझ लीजिए कि हम वो हम एक जगह से उसको काउंटर करने की कोशिश करते हैं, वो दूसरी जगह आ जाता है। किसी तरह से हमने चाइना को श्रीलंका से हटाया है, लेकिन वो अब श्रीलंका से हटने के बाद मालदीव पे पहुंच गया है और भारत के लिए एक परेशानी खड़ी कर दी है। हालांकि भारत ने उसका एक काउंटर करने की कोशिश करी हुई है। भारत अपना लक्षद्वीप में एक नेवल बेस बना रहा है, बना क्या रहा है बल्कि बन चुका है। अगर मोदी गवर्नमेंट तीसरी बार आ जाती है तो जो भी उस वक्त के रक्षा मंत्री होंगे वो उसका उद्घाटन कर देंगे। अब लेकिन समस्या ये है कि ऐसे हम कितने दिन तक ऐसे काम चलाएंगे। और जो मालदीव के राष्ट्रपति हैं मोहम्मद मुइज़्ज़ू, वो तो जैसे पागल हो चुके हैं बिल्कुल भारत विरोध में। उनको ये नहीं दिख रहा है वो किस तरफ लेके जा रहे हैं मालदीव को। वो चाइना इनको अपने डेट ट्रैप में फंसा रहा है। दरअसल चाइना ने तीन सौ पिचासी बिलियन डॉलर अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में खर्च कर दिए हैं। खर्च क्या कर दिए, मतलब लोन बांट दिए हैं और देशों को अपने डेट ट्रैप में फंसा लिया है। देश बर्बाद हो रहे हैं, उसका लोन नहीं वापस कर पा रहे। सेम चीज़ मालदीव के साथ होने वाली है। ये बिल्कुल वैसे ही परेशान होने वाले हैं जैसे श्रीलंका परेशान हो गया था डेट ट्रैप में। अब ये समझ लीजिए कि मालदीव के जो राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज़्ज़ू, वो इस तरह की भारत को स्टेटमेंट दे रहे हैं कि भारत मालदीव को बुली कर रहा है और कह रहे हैं हम बुली नहीं होंगे। इसका जवाब अपने विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर जी ने बहुत अच्छे तरीके से दिया है कि भारत अगर देश को बुली करने के लिए सोचता तो वो कभी अपने पड़ोसी देशों की फाइनेंशियली मदद ना करता। साढ़े चार सौ से ज़्यादा डॉलर की साढ़े चार सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा की भारत ने पड़ोसियों को मदद करने का ऐलान किया है इस बजट में। तो इतनी बड़ी चीज़ जब भारत कर रहा है, वो किसी देश को बुली कैसे कर सकता है? और भारत तो हमेशा अपने पड़ोसियों के लिए मदद के लिए हमेशा आगे आता है, चाहे कोई भी हो। अभी जैसे कि तुर्की देश में एक तूफान आया था, तूफान क्या मतलब भूकंप आया था, जिसमें कितना परेशानी हुई थी, कितने लोगों की मौत हुई थी, लेकिन भारत अपनी तरफ से आगे आया और अपना एक ऑपरेशन दोस्त लॉन्च किया और उसकी बहुत अच्छे से मदद करी। लोग यहाँ से गए, वहाँ पर कितना हमारे सैनिकों ने अपनी हेल्प करी वहाँ लोगों की। ऐसे ही नेपाल की अगर बात करें तो नेपाल में जब भूकंप आया था तो सबसे पहले अगर कोई पहुँचने वाली सेना थी तो भारत की सेना थी। उन्होंने वहाँ जाके जी जान लगा के अपनी मेहनत करी और उन लोगों की सहायता करी ताकि उन लोगों का जीवन स्तर में सुधार आए, उन परेशानी से वो निकलें। ये सब भारत ने किया है। तो भारत तो कैसे मतलब किसी का विरोध कर सकता है? भारत का तो कभी ऐसा कुछ रहा ही नहीं किसी भी देश के साथ कि भारत किसी के लिए भी नुकसान पैदा कर सके। और इसकी कोई एग्रीमेंट जो इन्होंने पैक्ट साइन किया है, मिलिट्री पैक्ट, उसकी कोई कंडीशन सामने नहीं आई है। इवन अब मैं चेक कर रहा था सोशल मीडिया में, तो वहाँ के जो लोग हैं वो उस पर कमेंट कर रहे हैं कि एक्चुअली उनको पता होना चाहिए कि मालदीव की जो गवर्नमेंट है किस शर्तों के तहत वो इन लोगों को अपनी जगह का एक्सेस देने वाली है। मिलिट्री को एक्सेस देना बहुत बड़ी बात होती है किसी भी देश के लिए। सोचिए चाइना जैसे देश, उसको मिलिट्री बेस बनाने को मिल रहा है और भारत के हार्डली सत्तर से अस्सी सैनिक थे जो मालदीव ने बाहर निकाल दिए हैं। अब वहाँ पे जो भारत ने इनको अपने हेलीकॉप्टर दे रखे थे, उसकी रख रखाव के लिए जो लोग वहाँ पे, वो एक सिविलियन है, इंजीनियर्स जो हैं वो सिविलियन है, मिलिट्री के लोग नहीं हैं। सोचिए एक साइड इतना विरोध हो गया कि हमारे सत्तर अस्सी जो मिलिट्री पर्सन थे उनको भी निकाल दिया मालदीव ने, और चाइना को पूरा मिलिट्री बेस बनाने के लिए जगह दे दी है। मतलब ये क्या ही कह सकते हैं, किसी भी देश से ऐसे मालदीव रिलेशन ख़राब कर सकता है, जबकि भारत उनकी पैसे से मदद कर रहा है। अभी जो बजट आया है, हमने मालदीव के लिए फंड अलॉट किए हैं। मतलब मालदीव ने बिल्कुल भी नहीं सोचा कि क्या वो करने जा रहे हैं, किस साइड वो लेकर जा रहे हैं अपने देश को। ठीक है दोस्तों, आगे आगे देखते हैं कि और क्या डेवलपमेंट नई नई आती है, फिर मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।